सर्दियों का मौसम चल रहा था। एक दिन बहुत ही ज़्यादा ठंड पड़ जाती है। अरे बाप रे, आज सुबह इतनी ज़्यादा ठंड, मुझे कुछ तो करना पड़ेगा। अगर मेरा घोंसला गर्म रखना है तो मुझे आग जलाने के लिए लकड़ियाँ जमा करनी पड़ेगी, नहीं तो मैं इस ठंड में मर जाऊँगी। लेकिन मैं ये काम अकेले नहीं कर सकती, मुझे किसी की मदद लेनी पड़ेगी। इतना सोचने के बाद laddo chidiya मीनू चिड़िया के पास चली जाती है। अरे मीनू मौसी, तुम क्या कर रही हो? कुछ नहीं लाडो। अच्छा ठीक है, तुम बताओ तुम यहाँ कैसे? अरे कुछ नहीं, अभी ठंड का मौसम चल रहा है ना, मैं सोच रही थी कि हमें हमारे घोंसले गर्म रखने के लिए आग जलानी होगी, उसके लिए हमें लकड़ियाँ इकट्ठी करनी होगी। हाँ हाँ, बात तो सही है। आज घोघा मौसी मुझे मिलने आई थी, वो कह रही थी कि ठंड के साथ बर्फबारी भी होने वाली है। मेरे तो ठंड की वजह से अभी से हाथ पैर कांप रहे हैं। तो बताओ कब जाना है लकड़ियाँ लेने? अभी तो शाम हो गई है, अब सुबह घर का सारा काम निपटा कर फिर चले जाएंगे। हाँ हाँ, कल सुबह चले जाएंगे। अगले दिन सुबह मीनू और लाडो लकड़ियाँ जमा करने के लिए निकल पड़ती है। उड़ते उड़ते उन्हें रास्ते में कालू कौवा धूप सेकते हुए दिखाई देता है। देख लाडो, ये आलसी कौवा कैसे मजे में धूप सेक रहा है। जाने दो ना मौसी, हमें क्या करना है, हमें बहुत काम है, हमें चलना चाहिए। नहीं लाडो, ये आलसी कौवा ऐसे मजे में सुबह सुबह धूप सेक रहा है, ये मुझसे नहीं देखा जा रहा है। तुम देखो मैं इसे कैसे काम पर लगाती हूँ। लाडो और मीनू कौवे के पास रुक जाते हैं। मीनू मौसी, रहने दो ना, क्यों बेचारे को परेशान कर रही हो? बेचारा और ये ये एक नंबर का आलसी और कामचोर है। इतना बोलकर मीनू कालू कौवे के पास चली जाती है। अरे कालू कौवे, तुझे कुछ शर्म वरम है कि नहीं? ऐसे दिन भर बिना काम के कैसे बैठ सकते हो तुम? तुम्हारे हाथ पांव दर्द नहीं करते क्या?
कालू कौवा मीनू मौसी की बात को सुनकर अनसुना कर देता है। अरे चुप क्यों है, कुछ तो बोल, क्या आलस की वजह से तुम्हें सुनाई नहीं दे रहा है? हाँ मीनू मौसी, मैं यहाँ शांति से बैठा हूँ, क्या आपको मेरी वजह से कोई तकलीफ हो रही है? अगर आप चाहो तो मैं यहाँ से उठकर कहीं दूर चला जाता हूँ। अरे आलसी कौवे, मुझे मालूम है तू कितना कामचोर है, वैसे भी तुझे कुछ और आता भी नहीं है और बस दिन भर आराम से सोता रहता है तू। नहीं नहीं मीनू मौसी, मैं कामचोर नहीं हूँ, मैं कोई भी काम कर सकता हूँ। अच्छा तो ऐसी बात है, तो चल मेरे साथ, मैं और लाडो घोंसले गर्म रखने के लिए, लकड़ियाँ जमा करने के लिए जंगल जा रहे हैं, तू भी चल हमारे साथ। कालू एक भोला कौवा था, वो मीनू मौसी की बातों में आ गया और चल पड़ा उनके साथ। देख ले, तू अभी हाँ बोल रहा है, बीच में काम छोड़कर भाग तो नहीं जाएगा? अगर तूने ऐसा किया तो मैं तुझे हमारे ग्रुप से निकाल दूंगी, तो बैठे रहना रात में ठंड में ठिठुरते हुए। नहीं नहीं मौसी, मैं आ रहा हूँ ना तुम्हारे साथ। ये मीनू मौसी भी ना किसी को भी अपनी बातों में फंसा लेती है, अपना काम करवा लेती है। लाडो, मीनू मौसी और कौवा तीनों जंगल की तरफ निकल पड़ते हैं। थोड़ी दूर जाते ही लाडो को जमीन पर कुछ लकड़ियां दिखाई देती है। चलो हम यहाँ से एक एक लकड़ियां उठा लेते हैं। तीनों एक एक लकड़ी उठाकर laddo chidiya की घोंसले की तरफ निकल पड़ते हैं। तीनों laddo chidiya के घोंसले के पास आ जाते हैं। लाडो, तुम्हारा घोंसला तो बहुत छोटा है, अगर हम यहाँ लकड़ियाँ इकट्ठी करेंगे तो घोंसले में रहने के लिए जगह नहीं रहेगी और फिर हमें आग भी तो जलानी पड़ेगी ना। हम एक काम करेंगे, मेरा घोंसला बहुत बड़ा है, हम लकड़ियाँ मेरे घोंसले में जमा कर देते हैं, रात में हम तीनों वहीं पर आग जलाएंगे और हम तीनों वहीं पर आराम से सो जाएंगे। आप सही कह रही हो मीनू मौसी, हम वैसा ही करेंगे। कालू भैया चलिए हम मीनू मौसी के घोंसले की तरफ चलते हैं। कालू लाडो की हाँ में हाँ मिलाकर पीछे पीछे चल पड़ता है। तीनों मिलकर लकड़ियाँ मौसी के घोंसले में रख देते हैं। चलो हमें और भी लकड़ियाँ लानी पड़ेगी, ये लकड़ियाँ तो हमें आग जलाने में कम पड़ जाएगी, हमें कुछ और लकड़ियों की जरूरत पड़ेगी। तभी मीनू चिड़िया पाँव में मोच आने का झूठा नाटक करती है। अरे बाप रे, ओए माँ, मैं मर गई, हाय रे, मैं तो मर गई, मैं तो मर गई, शायद मेरे पैर में मोच आई है, अब मैं लकड़ियां नहीं उठा पाऊंगी।
कोई बात नहीं मौसी, आप आराम कीजिए, मैं और कालू भैया जाकर लकड़ियां जमा कर देंगे। इतना बोलकर लाडो और कालू वहां से लकड़ियां लाने के लिए उड़ जाते हैं। दिन भर दोनों लकड़ियां जमा कर रहे थे। ऐसा करते करते मीनू मौसी के घर में लकड़ियों का ढेर लग जाता है। अरे वाह, इसे कहते हैं सुकून की जिंदगी। रात में तीनों मिलकर मौसी के घर आग जला लेते हैं और आराम से सो जाते हैं। कल तो बहुत अच्छी नींद आई मुझे, लेकिन अब मुझे बहुत ज्यादा भूख लग रही है। हाँ, भूख तो मुझे भी लगी है कालू भैया, देखते हैं मीनू मौसी के घर पर कुछ खाने को मिलता है या नहीं। मिलता है तो हम मिलकर खा लेते हैं। अरे मीनू मौसी, हमें बहुत भूख लगी है, आपके पास कुछ खाने को है? हाँ हाँ, मेरे पास थोड़ा अनाज बचा है। आखिर तुमने हमारे लिए इतना सारा काम जो किया है। दोनों थोड़ा थोड़ा करके अनाज खा लेते हैं। खाना खाने के बाद लाडो कालू से कहती है, चलो कालू भैया, हमें और लकड़ियां जमा करनी होगी। तभी मौसी उन दोनों को रोक लेती है और कहती है, लाडो तुम एक काम करो, तुम लकड़ियों के बजाय अनाज जमा करो। घर में सिर्फ थोड़ा ही अनाज बचा है, अगर मैं अकेली होती तो अनाज बच जाता, लेकिन अब हम तीन लोग हैं, इसलिए हमें और अनाज चाहिए। आप सही कह रही हो मौसी, मैं और कालू भैया अभी निकलते हैं। दोनों अनाज लेने के लिए निकल पड़ते हैं। उधर लाडो और कालू मेहनत कर रहे थे और इधर मतलबी मीनू मौसी मजे से अपने घोंसले के बाहर धूप सेकते हुए बैठी थी। ये सर्दियाँ कितनी अच्छी होती है, रात में आग जलाओ और दिन में मस्त धूप सेको। ये दोनों अनाज लेकर वापस आए, तब तक मुझे घर का दरवाज़ा अंदर से बंद कर लेना चाहिए। मैंने उन दोनों से झूठ कहा है कि अनाज खत्म हुआ है, लेकिन ऐसा नहीं है। मैंने बहुत सा अनाज पहले से ही जमा करके रखा हुआ है। अब मेरे पास रात में आग जलाने के लिए लकड़ियां भी है। मेरी पूरी सर्दियां ऐसे ही मस्त निकल जाएगी। इधर लाडो और कालू अनाज ढूंढते ढूंढते बहुत दूर तक जाते हैं और उन्हें वापस आते आते रात हो जाती है और दोनों मीनू मौसी के घर के बाहर आ जाते हैं। लाडो घर का दरवाजा खटखटाती है। मीनू मौसी, मीनू मौसी, ओ मीनू मौसी, दरवाजा खोलिए। ओ मीनू मौसी, हमें ठंड लग रही है। ओ मीनू मौसी। शायद मौसी सो गई है, मैं देखता हूँ। अरे मौसी, जल्दी दरवाजा खोलिए, बाहर बहुत ठंड है। अगर तुम थोड़ी देर में दरवाजा नहीं खोलोगी तो हम दोनों यहीं पर जम जाएंगे।
मीनू मौसी को उन दोनों की आवाज़ सुनाई दे रही थी, लेकिन मतलबी मीनू मौसी ने दरवाज़ा नहीं खोला और चुपचाप अपने घोंसले में सोती रही। कालू भैया, शायद मीनू मौसी सो गई है, चलो हम मेरे घोंसले में चलते हैं। मेरे घोंसले में थोड़ी लकड़ी पड़ी है, हम आज रात वही लकड़ियां जलाकर सो जाएंगे। हाँ हाँ, चलो चलो। थोड़ी देर बाद मीनू खिड़की से झांक कर देखती है। मुझे लगता है शायद वो दोनों चले गए, मैं अब अकेली आग जला देती हूँ। मीनू मौसी आग जला देती है। अरे बाप रे, आज तो बहुत ही ज़्यादा ठंड है, मुझे और ज़्यादा लकड़ियाँ जलानी पड़ेगी, मेरे पास तो बहुत ज़्यादा लकड़ियाँ हैं। मीनू मौसी लकड़ियों के ढेर को खींचने लगती है, तभी लकड़ियों का ढेर खिसक कर आग में आ जाता है और लकड़ियाँ भी आग पकड़ लेती है। अरे ये क्या हो गया, कोई मुझे बचाओ, लाडो कालू कहाँ हो तुम दोनों, अरे मुझे बचाओ, मुझे बचाओ। अरे कालू भैया, ये तो मौसी की आवाज लग रही है, मुझे लगता है वो मुसीबत में है, हमें जाकर देखना होगा। जैसे ही दोनों मौसी के घोंसले के बाहर जाते हैं तो देखते हैं कि घोंसले के चारों तरफ आग लगी होती है। कालू हिम्मत और बहादुरी से दरवाज़ा तोड़ देता है और मौसी को आग से बाहर निकाल देता है। मौसी के पंखों को आग लग चुकी होती है। तभी कालू कौवा मौसी को पास वाले तालाब में छोड़ देता है। मौसी की जान बच जाती है और मौसी पानी से बाहर आ जाती है और कालू को वो कहती है, मुझे माफ कर दो, मैं पाँव में मोच आ गई है, ये झूठ कहा आप दोनों से, घर में अनाज खत्म हो गया है, ये भी मैंने तुम दोनों से झूठ कहा। तुम्हारे आने से पहले ही मैंने दरवाज़ा बंद कर लिया, लेकिन मुझे मेरी लालच की सज़ा मिल गई है और मेरा एक पंख भी जल गया है। मीनू मौसी को अपनी गलती की सज़ा मिल चुकी थी।